हिमाचल प्रदेश में प्री प्राइमरी अध्यापकों के भरती वपद्दोनती नियमों को बनाने का कार्य सरकार के द्वारा किया जा रहा है तो वहीं इग्नु संस्थान की मानिता भी पूरे भारत में हैं, एक साल का डिप्लोमा भी न्सी टीई से मानिता प्राप्त है और हिमाचल सरकार इसते इंकार नहीं कर सकती, लेकिन एंसी टीई के नियमों का हवाला देकर हिमाचल सरकार द्वारा बनाये जा रहे भरती वपद्दोनती नियमों में कुछ बातों का ध्यान नहीं रखा जा रहा है इनहीं मुद्दों को लेकर इगनू, D.E.C.E. डिप्लोमा धारकों ने CPS सुन्दर ठाकुर से मुलाकात की और CPS के माध्यम से सरकार को ग्यापन भी भेजा डिप्लोमा धारकों का कहना है कि N.C.T.E. के नियमों का हवाला देकर सरकार के द्वारा जुन्नियम बनाये जा रही है उसमें 2 साल का D.E.C.E. डिप्लोमा या एंटिटी डिप्लोमा शामिल है उनका कहना है कि प्राइमरी स्कूलों के लिए सबसे उप्यूक्त़ D.E.C.E. डिप्लोमा धारकों या एंटिटी ही है क्योंकि ये दोनों ही प्री प्राइमरी स्कूलों के लिए बच्चों को बक्षू भी पढ़ह सकते हैं ऐसे में प्रदेश सरकार से उन्होंने मांग की है कि एक साल वाले डिप्लोमा धारकों को भी भरती और पद्दोनती नियमों में शामिल किया जाए. हमने आज सीपेस से बात की एप्लिकेशन दिया कि सर जो हमें इस बारे में आप आगे हमारी बाते रखें हमारे हक में आगे बात करें तो उन्होंने बताया है कि हम आगे रखेंगे बात और हमें उमीद है सर हमारी बाते आगे को रखेंगे हमें पूरान बिश्वास है कि सर ज और वो जो हमारे हक में बात करेंगे हमाले पॉलिशी बनाए जाएगी और जितने भी हमारे जो बेरोजगार है उनको जो है नोकरी मिलेगी और मैं चाहते हूं कि जैसे गोवर्मनें अभी तु यह का इसमें प्राइकेविया रखा हुआ है हम चाहते है कि जो बन-इयर का स्वामा-भै्ली दीज नहीं है तो हम ये करवाया जारह है स्वार्गार हमें इस जांसे में क्यों रंख रिए कि कुछ सोगा या बढ रखे है या को बंकरवा दें या हमें इसके रिए कंवाय कर के लिए पहले सरAU्त हमारे परसेंट हमारे लिए रखा था लगों के लिए तो हम चाते हैं कि यह प्रॉसेस जैसे ही göra है और पहले सरकार ने 30 परसेंट ऐसे वालों के लिए तो ह हम चाते हैं कि इस साल भी यह यह hik April रखा ताकि हम लोगों को मुख्वी मिल सके हैं।